Hello friends, welcome to Java tutorial series. Dear friends, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे Boolean to string conversion के ऊपर और साथ ही साथ एक एग्जांपल बनाकर समझेंगे ताकि Java प्रोग्रामिंग के इनसाइट आप boolean to string conversion better तरीके से कर पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Boolean to string conversion एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें boolean वैल्यू को String फॉर्मेट में कन्वर्ट किया जाता है। इसको और बेटर तरीके से समझने के लिए एक एग्जाम्पल के साथ इसे समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रू एक boolean वैल्यू है जिसको हमने एक्स नेम के वेरिएबल में असाइन किया है। यहाँ पर हम boolean to string conversion करना चाहते हैं तो java के पास टू मेथड्स अवेलेबल हैं boolean to string conversion के लिए। पहला मेथड होता है वैल्यू ऑफ मेथड जो कि String नेम की क्लास के इनसाइट होता है, और दूसरा मेथड होता है to string method जो कि boolean नेम की क्लास के इनसाइट होता है। इन दोनों मेथड का हम स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर यूज़ करके देखेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर वैल्यू ऑफ मेथड का यूज़ करके इस boolean वैल्यू को String फॉर्मेट में कन्वर्ट करके देख रहे हैं। तो यहाँ पर मैं String नेम की क्लास से कॉल करूँगा वैल्यू ऑफ मेथड को, और यहाँ पर आर्ग्यूमेंट में मैं इस एक्स नेम के वेरिएबल को पास कर दूंगा। यहाँ पर ये जो वैल्यू ऑफ मेथड है ये इस boolean वैल्यू को String फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देगा। तो मैं एक और वेरिएबल लेता हूँ वाई, और इसका टाइप में रखूँगा String, और इसके इनसाइट में इस वैल्यू को असाइन कर दूंगा। प्रिंट करवाने के लिए मैं यहाँ पर system dot out dot print L N statement use करूँगा और यहाँ पर मैं इस वेरिएबल को पास कर दूंगा। रन करके मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो ट्रू आप देख रहे हैं ये अब एक String वैल्यू है। जो दूसरा मेथड होता है वो होता है to string method जो कि boolean नेम की क्लास के इनसाइट होता है। तो यहाँ पर हम boolean नेम की क्लास से कॉल करेंगे to string नेम की मेथड को, और हम ऐसा इसलिए कर पा रहे हैं क्योंकि ये मेथड स्टेटिक है तो हम क्लास नेम से इसे कॉल कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो आर्ग्यूमेंट है यहाँ पर हम एक्स नेम के वेरिएबल को पास करेंगे। अब यहाँ पर ये जो to string method है ये इस boolean वैल्यू को String फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देगा। मैं रन करके आपको बताता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें आउटपुट मिला है ट्रू। यहाँ पर अगर मैं फॉल्स रखता तब भी ये इसको String फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देता क्योंकि फॉल्स भी एक boolean वैल्यू है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर में हमने डिस्कस किया Boolean to string conversion के ऊपर। I hope कि आपको लेक्चर बहुत अच्छे समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।